यह सवाल आगरा से हर्ष ने पूछा है नमस्कारम सद्गुरू राम जन्म भूमी विवात को सुल्जाने में करीब तीन दशक लग गए राम मंदर भूमी पूजा को कुछ दिन रह गए हैं और आयोध्या में काफी उत्सा है हाला कि राम एक राजा थे फिर भी आज उनकी पूजा क्यों की जाती है मैं ये समझना चाहता हूँ कि आज के समय में राम कैसे महत्वपून है चूंकि वो आगरा के हैं इसलिए वो उन्हें राम कह रहे हैं हम जहां से हैं हम उन्हें रामा कहते हैं तो हम उस आ को नहीं छोड़ेंगे अगर कोई भूल जाए कि मैं दक्षण भारत से हूँ क्योंकि मेरा नाम देखकर कुछ लोग सोचते हैं कि मैं पंजाबी हूँ मेरा नाम और मेरी नाम और मेरे बाल दोनों से उन्हें लगता है कि मैं जरूर पंजाबी हूँ नहीं नहीं, हम उन्हें रामा कहते हैं मैं और नीचे तमिल नाडू जाकर उन्हें रामन नहीं कहूँगा फिर लोग कन्फ्यूज हो जाएंगे शायद उन्हें लगे कि मैं किसी और की बात कर रहाँ रामा देखे, संस्कृति की सुंदर्ता यही है कि यहाँ कोई The God नहीं है कुछ गुण हैं जिने हम दैवी मानते हैं अगर किसी इनसान में वो दिखते हैं तो हम उनके आगे सर जुकाते हैं क्योंकि हम गुण के आगे सर जुका रहे हैं उस इनसान के आगे नहीं यह ऐसी चीज है जिसे दुनिया के ज्यादतर लोग नहीं समझ पाएंगे क्योंकि वो बहुत कटर धर्मों से जुड़े रहे हैं भगवान क्या है, शैतान क्या है, आदमी क्या है, औरत क्या है हर चीज की सपष्ट परिभाशा है भारत में किसी चीज की परिभाशा नहीं है क्योंकि मैंने आपको अपने मसाले के बारे में बताया था सब कुछ ऐसा ही है हमेशा विकास हो रहा है, हमेशा चीजें हो रही है इसमें काफी जीवन और उर्जा खर्च होती है कि आप खुद को अव्यवस्थित रखें और फिर भी एक दिशा में बढ़ें मगर ये तारों के समूं या मधुमक्यों के जुंड की तरह है ऐसा लगता है कि वो कहीं नहीं जा रही लेकिन वो हमेशा कहीं जा रही होती है और उन्हें पता है कि वो कहां जा रही है लेकिन एक बाहरी दर्शक को ऐसा लगता है कि वो कहीं नहीं जा रही तो आपको ये समझना होगा राम या रामा वो आयोध्या के हैं जहां मंदिर का निर्मान हो रहा है क्योंकि वो उनकी जन्म भूमी है मंदर कुछ हजार साल पुराना है कोई नहीं जानता कि पहला मंदर किस युग में बना था फिर विकास हुए, हजारों सालों में विकास के काम हुए लेकिन करीब 500 साल पहले उसे तोड़ दिया गया व्यवस्थित ढंग से धेर सारे मंदिरों को तोड़ा गया जिनके उपर दूसरे धार्मिक स्थान बनाये गए उसी निर्मांट सामगरी से इसे तोड़ो और उससे कुछ और बना लो तो राम के एक आदर्ष होने के कारण आपको समझना होगा कि वो एक आदर्ष है भगवान नहीं, क्योंकि हमने उन्हें भगवान नहीं कहा पुरुषोत्तम शब्द का मतलब ही है उत्तम पुरुष राम को हमेशा पुरुषोत्तम कहा जाता है इसका अर्थ है कि सभी पुरुषों में वो उनसे उपर हैं क्योंकि वो इतने उचे स्तरके हैं उनमें उचे स्तरकी क्या चीज़ है? वो कई परीक्षाओं और दुखों से होकर गुजरे, मैं पूरी कहानी में नहीं जाओंगा लेकिन मुसीबतों का सिलसला, उनका जीवन मुसीबतों की लड़ी है वो अपना राज खो देते हैं, अपनी पत्नी खो देते हैं, एक युद्ध लड़ते हैं, वापस आते हैं फिर से अपनी पत्नी को खो देते हैं, अपने बच्चों को खो देते हैं, अपने बच्चों को लगभग मार ही देते हैं अंतहीन मुसीबतें, इन सबसे, वो शांती से, आनंद से होकर गुजरे. दर्द था, लेकिन फिर भी आनंद के साथ, एक स्तर पर, व्यक्तिकत स्तर पर उन्हें काफी दर्द है, जिसे वो व्यक्त करते हैं, लेकिन वो कभी उस दर्द को, किसी उस चीज़ के बारे में कोई फैसला नहीं करने देते, जो वो कर रहे हैं. तो जब कोई इनसान इस तरह पेश आता है, तो हम उसे पुरुश उत्तम कहते हैं, क्योंकि वो पुरुशों के बीच उच्छ स्तर के हैं. ये बहुत महत्वपूर्ण है कि वो एक इनसान है, उनका जन्म अयोध्या में हुआ, और एक खास उम्र में उनकी मृत्य हुई, उन्होंने अपना पूरा जीवन जिया, देश भर में घूमे, दक्षेन आये, और फिर वापस उत्तर गये. अपने दुश्मन को मारने के बाद, जिस आदमी ने उनकी पत्नी का अपहरंड किया था, और जो निर्दैता से राज कर रहा था, उसे मारने के बाद, वो वापस आते हैं, और एक साल पश्चाताप करते हैं. तो उनके भाई ने पूछा, क्या आप पागल हैं? वो सबसे बुरा आदमी था, आपका उसे मारना जरूरी था, और अब आप पश्चाताप कर रहे हैं, इसका क्या मतलब है? क्या हम सबने कुछ गलत किया है? तो रामा ने कहा, देखो, इस रावन के बारे में बहुत से बुरी चीज़े हैं, लेकिन वो एक महान भक्त था, और वो अपना राज बहुत अच्छे से चलाता था, उसने बाकी हर किसी का शोशन किया, जिसके कारण मुझे उसे मारना पड़ा, लेकिन वो एक महान भक्त थ उसके लिए मैं पच्तावा कर रहा हूँ कि मैंने एक भक्त को मारा, तो इस व्यक्ति का अनुसरन करना जरूरी है, और बहुत महत्वपून है कि वो एक इनसान है, अगर वो भगवान बन जाते हैं, तो आप उन्हें दिवार पर लटका देंगे और उन्हें भूल जाएंग तो स्वाभाविक रूप से हर किसी में चाहत होती है कि मैं ऐसा क्यों नहीं बन सकता, तो ये बहुत ज्यादा महत्वपून है कि वो एक इनसान है, वो एक राजा थे, उन्होंने अपना राज्य खो दिया और फिर वापस लोटे, और अपने राज्य की सारी शानों शौकत चोड़ कर सिर्फ इसलिए चले गए क्योंकि कोई और दुखी था, उनकी सौतेली मा थोड़ी दुखी थी और उनकी पीट पीछे थोड़ी नाराजगी जाहिर कर रही थी, वो बोले अगर आप यहीं चाहती हैं तो मैं चला जाता हूँ, इस आदमे का अनुसरन करना ही चाह जब आजकल लोग पागल की तरह सत्ता से चिपके हुएं, चाहे कुछ हो जाएं, चाहे वो चुनाव हार जाएं, वो जाना नहीं चाहते, ऐसे समय में रामा का अनुसरन करना बहुत-बहुत-बहुत जरूरी है, तो यह मंदिर क्यों महत्वपूर्ण है, मंदिर लेकिन उत्तर में राम उनकी आत्मा है, और पांच साल पहले, जब तुर्की से विदेशी हमलावर और बाद में कुछ मंगोलिया से भी, वो आए, और उन्होंने एक-एक करके सभी मंदिरों को तोड़ डाला, यह बहुत समय पहले बना एक प्राचीन मंदिर था, जो उस सम बादी में अपनी मन चाही चीज बना दी, यह विवाद धदकता रहा है, यह विवाद अदालत में मेरे खयाल से अगर मैं सही हूँ, तो 135 सालों से अंग्रेजों के जमाने से यह अदालत में था और चलता ही जा रहा था, क्योंकि दुर्भाग्य से इस देश में हमने किसी कीमत पर राजनीतिक रूप से सही होने की इच्छा बना ली है, कोई भी जज इस पर फैसला नहीं करना चाहता था, हर कोई इसे आगे बढ़ाता रहा, ताकि उसका कारेकाल खत्म हो जाए और अगला जज इस मुसीबत से निप्टे, क्योंकि दो समुदाय जमकर आपस में भ पत्ती है, लेकिन अब सुप्रीम कोट ने एक लंबी प्रक्रिया के बाद ये मुकदमा करीब तीन-चार दशकों से सुप्रीम कोट में चल रहा था, अब सुप्रीम कोट साफ तौर पर एक निशकर्श पर पहुँचा है, सभी सुबूतों को देखते हुए, पुरा यहां मंदिर बनना चाहिए, दूसरे समुदाय को उन्होंने दूसरी जमीन दे दी, जो शायद वहां से 20 किलोमीटर के भीतर है, उन्होंने कहा कि आप अपनी जगा वहां बनाएं, इन्हें अपनी जगा यहां बनाने दीजे, तो ये सिर्फ एक और मंदिर नहीं है, ये भा बहुत से लोग हैं जो डूसरे धर्मो के हैं, जो उनकी तरह बनना चाहते हैं, जो कई-कई रूपों में उनकी सराहना करते हैं, तो कई मायनों में रामायन, राम के चीवन की कथा, भार्ती संस्कृती का एक अभिन हिस्सा रही है, तो ये लगभग एक गायल राष्ट्री ये आत्मा को पुनर जीवित करने जैसा है, तो मेरे ख्याल से ये अच्छी बात है कि ऐसा हो रहा है, वरना बिना मतलब दूसरे समुदायों के खिलाफ नफरत जारी रहेगी, इस हल के साथ बहुत से दिलों और दिमागों को ठंडक पहुची है, जो देश के भविश्य के लिए एक अच्छी बात है, वरना दो समुदायों के बीच लगातार बिना मतलब टकराफ चल रहा था, तो मेरे खायल से एक बड़ी समस्या हल हो गई है, तो पांच अगस्त को वो आधार शिला रख रहे हैं, और उन्होंने वहाँ एक भव्य मंदिर बनाने की योजना बनाई है, शायद रिकॉर्ड समय में, क्योंकि शायद पिछले 25-30 सालों में, उन्होंने सारे स्टंफ तराश दिये हैं, स्टंफ ये वो सब कुछ पत्थर का सारा काम तयार हो गया है, वो कहीं और रखा है और उन्हें सिर्फ साथ में जोड़ना होगा, बाकी का धाचा काफी तेजी से बन जाएगा, आशा है कि 24 महिने या 30 महिने में ये भव्य मंदिर तयार हो जाएगा, और इस वायरस की स्थिती के कारण, उन्होंने सिर्फ 500 लोगों को निमंतरण दिया है, वरना शायद 1 करोड लोग वहाँ होते, एक से 7 करोड लोग इस मंदिर के खुलने या आधार शिला रखने के लिए वहाँ होते, लेकिन सिर्फ 500 निमंतरण भेजे गए हैं, तो मेरे ख़्याल से ये घटना एक मील का पत्थर है, उन विवादों को हल करने के अर्थ में, जो लंबे समय तक चलते रहते हैं, बिना बिनला मतलब समाज में घाव की तरह पकते रहते हैं, मेरे खयाल से इससे बहुत से लोगों को शांती मिलेगी. अब जब कि आपने राम के बारे में सवाल पूछा है एतिरुगनन दयचूचदव इनवं शोत्तम रामा एतिरुगनन दयचूचदव इनवं शोत्तम रामा नातरमा भवसागरमिधनु नलिनधलेक्षन रामा नातरमा भवसागरमिधनु नलिनधलेक्षन रामा श्रीरगुननधन सीतारमना स्तृतजन पोशक रामा श्रीरगुननधन सीतारमना स्तृतजन पोशक रामा कारुण्यालय भक्तवरधनिनु कन्नधिकानु पुरामा करुण्यालय भक्तवरधनिनु कन्नधिकानु पुरामा क्रूरकर्ममुलु नेरकचेसिति नेरमुलेंच कुरामा क्रूरकर्ममुलु नेरकचेसिति नेरमुलेंच कुरामा धारे द्र्यमु परिहारमु सैयवे धैवशिकामनि रामा धारे द्र्यमु परिहारमु सैयवे धैवशिकामनि रामा वासवनुत रमधास पोशक वंधन मयोध्यरामा वासवनुत रमधास पोशक वंधन मयोध्यरामा धासार्चिता माकबयमु संगवे धाशरती रगुरामा धासार्चिता माकबयमु संगवे धाशरती रगुरामा रामे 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 राम, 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 राम. राम के ये गुण अगर हमें उसे कम शब्दों में कहना हो अपनी जन्ता की खुशाली के लिए उनका समर्पन असीम था वो खुद की कुर्बानी देने को भी तयार थे इस बात की बहुत प्रशंसा की गई है रामायन के माध्यम से तो मूल रूप से हर चीज के प्रती पूरा जनून खुद के प्रती पूरी अना सकती वो इसी के प्रतीख है मुझे लगता है कि सभी इंसानों को इस गुण का अनुसरन करना चाहिए वो चाहे जहां भी हो वाइरस ये देखने के लिए आपकी परीक्षा ले रहा है कि आप खुद के प्रती कितने आना सकते हैं और हर दूसरे जीवन के प्रती आपके अंदर कितना जुनून है वाइरस जाचरा है बचने का कोई रास्ता नहीं है आप खुद को मूर्ख नहीं बना सकते टेकसस में ऐसा हुआ FBI का एक आफिसर क्योंकि उन्हें शक्त था कि लोग शायद गैर कानूनी कुछ समय पहले जब मेरुआना वगरा उगाना गैर कानूनी था लोग उसे उगा रहे हैं और पैसा कमा रहे हैं तो एक आफिसर एक बड़े से खेत में पहुँचा वहाँ एक आदमी था जो सत्तर साल से ज्यादा उम्र का था लेकिन वो एक मजबूत और महंती आदमी था आफिसर ने कहा मैं तुम्हारे खेत की जाच करने आया हूँ कि कहीं तुम गैर कानूनी और भ्रह्म पैदा करने वाले पौधे तो नहीं उगा रहे उस बुज़र्ग व्यक्ती ने कहा नहीं हम वैसा कुछ भी नहीं उगा रहे हमारे पास सिर्फ कुछ गाय बैल वग्रह है लेकिन कुछ भी गैर कानूनी नहीं है नहीं नहीं मुझे जाच करनी है ओफिसर का पारा चड़ गया तुम मज़े बता रहे हो कि मुझे कहा जाना चाहिए और कहा नहीं जाना चाहिए तुम जानते हो मैं कौन हूँ और उसने अपना बैच निकाल लिया FBI, मैं FBI से हूँ मैं senior investigator हूँ तुम मुझे बता रहे हो कि मुझे कहां जाना चाहिए और कहां नहीं इस बैच के साथ मैं जहां जाना चाहूं वहां जा सकता हूँ बुजर्ग व्यक्ती ने कहा ठीक है माफ कीजिए आप जहां चाहिए वहां जा सकते हैं फिर कुछ समय के बाद बुजर्ग व्यक्ती को बेतहाशा चिलाने की आवाज सुनाई दी, उस दिशा से, जहाँ पर खेत का वो वाला हिस्सा था, फिर उसने देखा तो वहाँ, आफिसर अपनी जान बचाने के लिए दौड रहा था, और एक बड़ा सा सांड उसका पीछा कर रहा था, फिर बुज़र्ग व्यक्ती दोड़ कर बाड़े के पास आया और बाड़े पर खड़े होकर बोला, उसे अपना बैश दिखाओ, उसे अपना बैश दिखाओ, कृपया वाइरस के सामने अपनी उपाधिया मत दिखाईए, ये कोई भेदबाव नहीं करता, कृपया इ। झाल झाल